ना पोर्शे नमबर 5 पीक्यो प्रपेंडिकुलर बीए यह जो साइन होता है इसका मतलब है जो पीक्यो है न वो बीए पर 90 निगरी का एंगल बना रहा है पी आर प्रपेंडिकुलर तो बीसी और जो पी आरहे है वो बीसी पे 90 निगरी का एंगल वना रहा है इसको पर प्र्प्र को प्र हमें शो करना है बी पी पाइसेट एंगल ए बीसी को बाइसेट कर रहा है बाइस सेनने दिएए होते हैं इंटरसे इंटर्सेक्ट कर दें मतल्ब कहीं से कोई भी लाइन करना फोस्का कर दा वह कि यह दोनों धोस्का है कि यह आधस अगर इंगल सेन साफ हो रहा है तो इसका मतलब यह और इस का अगर इह 50 देहरे दाग करना अगै के लिए आए अगर यह वैंगल इसजेएग आपञ इसने देह ग्याशंटुरीव हो जाएगा चलिए स्टार्ट करते हैं देखो हम लेते हैं ट्राइंगल इं ट्राइंगल Q B P Q B P एंड ट्राइंगल R B P R B P यहां रखना कॉस पॉंडिंस जो वर्टाइक से हो as it is लिखने है इस Q पे 90 डिगरी का एंगल है तो R पे भी 90 डिगरी का एंगल है P दोनों में कॉमान है and then B दोनों में कॉमान है and then P चलिए स्टार्ट करते हैं दोनों के दोनों राइंगल प्राइंगल होगे मैं लिग दू एंगल P Q B इक्वाल टू एंगल P R B इक्वाल टू 90 डिगरी चीक है अगर यह 90 डिगरी है तो यह वाली साइड क्या है देखो अगर कोई राइंगल प्राइंगल है आपको उग्वी पताया था यह राइंगल प्राइंगल है तो इस से अपोसेड साइड रहा है हाईपॉट्नियूस यह वाली साइड क्या है हाईपॉट्नियूस यह साइड स्टैंगल के लिए भी B P एपे कोमन हाईपॉट्नियूस यह common hypotenuse है दोनों का और हमें क्या given है PQ equal to PR PQ equal to PR right angle triangle है hypotenuse equal है X side equal है तो कौन सा congruence ही का रुप्लाई हो गया therefore triangle Q BP congruence triangle R B P कौन सा रूल हो गया right angle hypotenuse side right angle hypotenuse side अगर यह दोनों triangle concurrent है तो यह वाला यह किस वाला अंगल की इको हो है तो इस एंगल को रिडिक्या करेंगी QBP so angle Q BP equal to angle R B P R B P bracket में क्या रिखना है CP, CT congruent part of congruent triangle congruent part of congruent triangle यह दोनों आपस में equal है तो इसका मतलब क्या है यह जो BP है वो इस complete angle का क्या है bisector so therefore BP bicep angle ABC यह आपने proof करना था hands proof यह आपस्टों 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 आपस्ट